Hello friends, welcome to our channel Literature in Hand. आज हम डिस्कस करेंगे Edmund Spenser की एक famous poem prothalamion. And Spenser ने ये पोएम 1596 में लिखी थी, अपने पैट्रॉन अर्ल ऑफ एसेक्स के कहने पर लिखी थी स्पेंसर ने ये पोएम। एंड ये पोएम स्पेंसर ने अर्ल ऑफ वॉस्टर के जो दो बेटियाँ थी एलिजाबेथ एंड कैथरीन, उनके वेडिंग के ओकेज़न पर लिखी थी। prothalamion के अलावा स्पेंसर ने एक और वेडिंग पोएम लिखी थी एपिथैलेमियन। ये पोएम इन्होंने स्पेंसर ने अपने वेडिंग डे पर लिखी थी अपनी वाइफ एलिजाबेथ बॉयल के लिए। बट दोनों जो पोएम है बहुत हद तक डिफरेंट भी हैं और कुछ सिमिलैरिटीज़ भी दोनों पोएम में देखने को मिलता है। फॉर एग्जांपल एपिथैलेमियन में हमें एलिमेंट्स ऑफ इरोटिसिज्म देखने को मिलता है, बट prothalamion में ये एलिमेंट नहीं है। एंड prothalamion जो पोएम है वो एपिथैलेमियन से शॉर्टर पोएम है, छोटा है। एंड then prothalamion poem में हमें पोइट की उदासीनता और जो उनका गंभीर मूड है, फ्रस्ट्रेटेड मूड है, वो भी हमें देखने को मिलता है पोएम के स्टार्टिंग में। बट दोनों जो पोएम है इन दोनों में कुछ सिमिलैरिटीज़ भी हैं, जैसे कि एपिथैलेमियन की तरह prothalamion में भी पैगन गॉड्स को पैगन गॉड्स का इन्वोकेशन किया गया है कपल्स को ब्लेसिंग देने के लिए जिनकी वेडिंग होने वाली है एंड उन्हें गार्ड करने के लिए from all evils. Prothalamion poem की जो स्टार्टिंग है, जो फर्स्ट स्टेंजा है, उसमें पोइट के बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड और ख़राब मूड को दिखाया गया है। एंड पोइट बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड हैं, अनसेटिस्फाइड हैं अपने करियर से, और इसीलिए अपने मन को शांत करने के लिए एंड ख़ुद को बेटर फील कराने के लिए वो टेम्स रिवर के किनारे जाते हैं, सो that वो थोड़ा बेटर फील करें और वो अपने मन को शांत कर पाएँ। पोइट का जो मूड है वो एलिजाबेथन पीरियड में जो पैट्रोनेज सिस्टम था एंड उसके कारण ही पोइट का मूड जो है वो ख़राब होता है। सो, अब ये पैट्रोनेज सिस्टम क्या था इसके बारे में मैं थोड़ा बता देती हूँ सो that आप समझ पाएँ कि स्पेंसर का मूड जो है वो इतना ख़राब क्यों होता है फर्स्ट स्टेंजा में। सो, ये जो पैट्रोनेज सिस्टम था इसमें क्या होता था कि जो बड़े-बड़े अर्ल होते थे यानी कि जो राजा होते थे वो पोइट्स, राइटर्स एंड आर्टिस्ट को फाइनेंशियली हेल्प करते थे एंड उन्हें अपने कोर्ट में रखते थे, अपने राज दरबार में रखते थे एज अ एडवाइज़र एंड उनके खाने रहने का पूरा खर्च वो उठाते थे एंड उन्हें फाइनेंशियली हेल्प करते थे। एंड बदले में उन पोइट्स को, राइटर्स को अपने पैट्रॉन के कहने पर लिखना पड़ता था। पैट्रॉन मीन्स जो आ, उन पोइट्स को हेल्प करता था, जो किंग हेल्प करता है उसे पैट्रॉन कहते हैं। एंड ये जो पूरा सिस्टम था उससे हम पैट्रोनेज सिस्टम कहते हैं। तो स्पेंसर का फर्स्ट पैट्रॉन था, पहला पैट्रॉन था अर्ल ऑफ लेस्टर एंड उनके डेथ के बाद अर्ल ऑफ एसेक्स स्पेंसर का पैट्रॉन बना, सेकेंड पैट्रॉन बना। एंड अपने पैट्रॉन अर्ल ऑफ एसेक्स के कहने पर ही स्पेंसर ने prothalamion पोएम लिखी थी। तो पूरा पैट्रोनेज सिस्टम था ये स्पेंसर को बिल्कुल भी पसंद नहीं था, क्योंकि उन्हें कोर्ट में एज अ आउटसाइडर ट्रीट किया जाता था एंड स्पेंसर को कोर्ट में फेलियर और रिजेक्शन भी फेस करना पड़ा था। सो इसीलिए उन्हें लग रहा था कि उन्होंने अपना जो टाइम है वो पूरा बर्बाद कर दिया है कोर्ट में रहकर। एंड इन्हीं सभी कारणों से स्पेंसर का जो मूड था वो बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड था और अनसेटिस्फाइड मूड था उनका इस पोएम के स्टार्टिंग में, फर्स्ट स्टेंजा में। prothalamion एक वेडिंग पोएम है एंड इस पोएम के स्टार्टिंग के लाइंस में ही, वेरी फर्स्ट स्टेंजा में ही स्पेंसर ने अपने फ्रस्ट्रेटेड मूड के बारे में लिखा है, जो कि बहुत ही अनएक्सपेक्टेड है एक वेडिंग पोएम को शुरू करने के लिए, एक वेडिंग पोएम के लिए। स्टार्टिंग के लाइंस में स्पेंसर ने फर्स्ट स्टेंजा में उस दिन को डिस्क्राइब किया है जिस दिन ये पोएम prothalamion उन्होंने लिखी थी। वो लिखते हैं कि ये दिन बहुत ही शांत है एंड हल्की हवा चल रही है और ये हवा जो है वो ब्राइटली शाइनिंग सन के हीट को जो है थोड़ा कम कर रही है। एंड इसके बाद उस दिन को डिस्क्राइब करने के बाद स्पेंसर अपने अनसेटिस्फाइड करियर और अपने फ्रस्ट्रेटेड मूड के बारे में डिस्क्राइब करते हैं। एंड then वो लिखते हैं कि अपने मूड को ठीक करने के लिए एंड ख़ुद को बेटर फील कराने के लिए वो टेम्स रिवर के किनारे वॉक करने चले गए। एंड इसके बाद फिर स्पेंसर ने टेम्स रिवर के ब्यूटीफुल सराउंडिंग्स को डिस्क्राइब किया है फर्स्ट स्टेंजा में। रिवर साइड में जो मेडोज़ था वो पूरी तरह से ब्यूटीफुल फ्लावर्स से ढका हुआ था एंड उन ब्यूटीफुल फ्लावर्स को देखकर स्पेंसर बोलते हैं कि ये फ्लावर्स यंग वुमेन के रूम को सजाने के काम आ सकता है या फिर इनसे वेडिंग क्राउन्स भी बनाया जा सकता है एंड जो वेडिंग डे अब दूर नहीं है। एंड इसके बाद लास्ट लाइन में स्पेंसर टेम्स रिवर को सॉफ्टली एंड क्वाइटली बहने के लिए बोलते हैं जब तक कि उनका जो पोएम है वो कंप्लीट ना हो जाए। सो, ये कपलेट है against the bridal day which is not long, sweet Thames run softly till I end my song. So ये जो कपलेट है इसके साथ फर्स्ट स्टेंजा जो है उसकी एंडिंग होती है। एंड एंड ये जो कपलेट है, ये जो लाइन है, ये एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बहुत बार एग्ज़ाम में इस लाइन का एक्सप्लेनेशन पूछ लिया जाता है। सो, इसके बाद फिर सेकंड स्टेंजा में हम देखते हैं कि पोएट जो हैं वो रिवर के किनारे खड़े होते हैं, तभी उन्हें वहाँ नदी के किनारे मेडो में निम्स दिखाई देती है। निम्स जो है ये नेचर की डियटी होती है, मीन्स नेचर की देवियाँ होती है। एंड ये सारी निम्स वहाँ ब्यूटीफुल फ्लावर्स को कलेक्ट कर रही थी जो मेडो पर खिला हुआ था, जो रिवर साइड जो मेडो था वहाँ पे ब्यूटीफुल फ्लावर्स खिले हुए थे एंड उन फ्लावर्स को ये निम्स तोड़ रही थी और तोड़कर अपने बास्केट में रख रही थी। सो पोएट जब उन निम्स को फ्लावर तोड़ते हुए देखते हैं तो उन्हें देखकर पोएट बोलते हैं कि ये निम्स शायद इन फ्लावर्स से ब्यूटीफुल क्राउन्स तैयार करेंगी to their bridegroom, bridegroom के लिए। सेकेंड स्टेंजा में भी रिपीटेड कपलेट का यूज़ हुआ है जो फर्स्ट स्टेंजा में हुआ था। Then इसके बाद थर्ड स्टेंजा में जो पोएट है वो दो ब्यूटीफुल स्वान्स को देखते हैं रिवर ली में स्विम करते हुए एंड स्पेंसर ने इन दो ब्यूटीफुल स्वान्स के प्लेजेंट अपीयरेंस को डिस्क्राइब किया है सेकेंड स्टेंजा में। एंड ये जो दो स्वान्स है ये एक्चुअल में ब्राइड्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं इस पोएम में जिनकी वेडिंग होने वाली है। सो थर्ड स्टेंजा में पोएट ने स्पेसिफिकली इन दो स्वान्स के ब्यूटी को ही डिस्क्राइब किया है जो ब्राइड्स को रिप्रेजेंट करते हैं। एंड पोइट इन स्वान्स को देखकर कहते हैं कि उन्होंने इतनी ब्यूटीफुल और फेयर स्वान्स पहले कभी नहीं देखी थी। एंड then poet इन स्वान्स के फेयर रंग को, वाइट रंग को पिंडस माउंटेन के टॉप पर जो बर्फ़ है उससे भी ज़्यादा फेयर और वाइट कहते हैं। एंड then poet ने स्वान्स के वाइट रंग की ब्यूटी को डिस्क्राइब करने के लिए जोव एंड लेडा की जो मिथोलॉजी है उसे रेफ़र किया है इस पोएम में। इस मिथोलॉजी के अकॉर्डिंग जोव, जोव जो है द गॉड ऑफ स्काई, उसने स्वान का रूप ले लिया था लेडा को सेड्यूस करने के लिए। एंड पोइट कहते हैं कि जोव ने जो स्वान का रूप लिया था जब वो स्वान में ट्रांसफॉर्म हो गए थे, एंड उस स्वान का जो वाइट कलर था वो वाइट रंग भी उन दो ब्यूटीफुल स्वान्स के मुकाबले कुछ भी नहीं है जो रिवर ली में स्विम कर रहे हैं। एंड because इन दो ब्यूटीफुल स्वान्स का जो कलर है वो बहुत ही प्योर वाइट है एंड इनके कंपैरिजन में कोई और है ही नहीं, चाहे वो पिंडस माउंटेन के टॉप पर बर्फ़ हो या फिर जोव। एंड then इन दो स्वान्स का जो प्योर वाइट रंग है वो डर्टी ना हो जाए, इसीलिए रिवर ली जो है वो अपने वेव्स को जेंटली बहने के लिए कहती है और अपने वेव्स को ऑर्डर देती है कि वो स्वान्स के सिल्की फेदर को टच ना करें, बिकॉज़ उनके टच से स्वान्स का जो ब्यूटीफुल वाइट रंग है, प्योर वाइट रंग है, वो डर्टी हो सकता है। एंड देन इसके बाद फिर पोएट स्वान्स के ब्राइट वाइट कलर का कंपैरिजन जो है सन के ब्राइटनेस से करते हैं। एंड अगेन थर्ड स्टेंजा की एंडिंग जो है वो सेम कपलेट से होती है, जो कि फर्स्ट और सेकंड स्टेंजा में जो कपलेट यूज़ हुआ था। अब फोर्थ स्टेंजा में पोएट बोलते हैं कि जो निम्स हैं उन्होंने बहुत इनफ फ्लावर अब कलेक्ट कर लिया है एंड निम्स सिल्वर स्वान्स को देखने के लिए दौड़ती है जो रिवर ली में स्विम कर रहे हैं। एंड जब निम्स उन दो ब्यूटीफुल स्वान्स को देखती है तो सभी बहुत ही अमेज्ड हो जाते हैं उन स्वान्स को देखकर, उनके ब्यूटी को देखकर। निम्स ने पहले कभी इतना सुंदर स्वान्स नहीं देखा था, इतना सुंदर हंस नहीं देखा था, सो इसीलिए वो बहुत ही अमेज्ड हो जाते हैं। एंड सो उन्हें लगता है कि ये कोई कॉमन स्वान्स नहीं है and they assumed that they were angelic. उन्हें लगता है कि ये कोई एंजलिक स्वान्स है या फिर ये कोई मिथोलॉजिकल स्वान्स है जो गॉडेस वीनस के चैरियोट को खींचती है। एंड ये दो स्वान्स इतने ब्यूटीफुल थे कि निम्स को बिलीव ही नहीं हो रहा था कि ये कोई मॉर्टल क्रिएचर है। एंड ये थी फोर्थ स्टेंजा। अब फिफ्थ स्टेंजा में निम्स अपने बास्केट से फ्लावर्स उठाकर स्वान्स के ऊपर छींटती है, उनके ऊपर फूलों का बरसात करती है। एंड रिवर ली में भी उन्होंने ब्यूटीफुल फ्लावर्स को फेंका और।
सो दैट रिवर ली जो है ग्रीस के पिनस रिवर की तरह लगे, जो हमेशा फ्लावर्स से ढकी होती है। रिवर ली जो है पूरी तरह लिलीज़ से कवर्ड हो जाती है, ढक जाती है। उस वक्त रिवर ली ब्राइडल चैम्बर के फ्लोर की तरह लगती है, क्योंकि पूरी तरह से जो रिवर ली है फूलों से ढकी हुई थी उस वक्त। एंड दो निम्स जो है वो फ्लावर्स का क्राउन्स तैयार करती है स्वान्स के लिए, उनके वेडिंग डे के लिए। एंड मैंने पहले ही स्टार्टिंग में बताया था कि ये दो ब्यूटीफुल स्वान्स ब्राइड्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जिनकी वेडिंग होने वाली है। सो, इसीलिए यहाँ पे स्वान्स के वेडिंग की बात हो रही है। एंड इसके बाद अदर निम्स जो हैं वो गाना गाते हैं स्वान्स के लिए, जो उनके वेडिंग डे के लिए प्रिपेयर किया गया था। ये थी स्टेंजा फाइव की समरी। एंड अब हम स्टेंजा सिक्स देखेंगे। सो स्टेंजा सिक्स में स्पेंसर जो है वो स्वान्स को ब्लेसिंग देते हैं उनके वेडिंग के लिए एंड वो प्रे करते हैं वीनस से, the queen of love, and her son Cupid से प्रे करते हैं कि वो आशीर्वाद दे, ब्लेसिंग दे कपल्स को। एंड उनके आशीर्वाद से, ब्लेसिंग से उनका जो लाइफ है वो खुशियों से भरा रहे एंड उनके लाइफ में जो भी प्रॉब्लम है, कन्फ्लिक्ट है, संघर्ष है, वो सब दूर हो जाए। एंड then स्टेंजा सेवन में पोइट लिखते हैं कि चारों ओर थ्रू आउट द मेडोज़ बस यही गूंजता है कि Swans wedding day wasn't far off. बस चारों ओर यही गूंज रहा था कि स्वान्स का जो वेडिंग डे है वो अब दूर नहीं है। एंड इसके बाद फिर पोइट लिखते हैं कि जब ये जॉयफुल स्वान्स रिवर ली को पार करते हैं तो तो रिवर ली ऐसे मर्मर्ड करती है कि मानो जैसे रिवर ली जो है वो खुद दोनों स्वान्स से बातें करना चाहती है। एंड आस इसके बाद फिर आसपास जितने भी बर्ड्स होते हैं वो उन दो स्वान्स को घेर लेते हैं एंड स्वान्स को बेस्ट सर्विसेज देते हैं for their wedding day which is not far away, जो कि अब दूर नहीं है। एंड देन इसके बाद पोएट जो है वो स्वान्स को मून से कंपेयर करते हैं एंड जो अदर बर्ड्स है उन्हें वो स्टार्स से कंपेयर करते हैं to indicate that swans are more beautiful than those birds. And stanza seven में जो ओवरऑल एटमॉस्फेयर है वो बहुत ही हैप्पीनेस वाला एटमॉस्फेयर है एंड नेचर जो है वो बहुत खुश है एंड रिवर ली भी खुद स्वान्स से बातें करना चाहती है एंड जितने भी बर्ड्स थे वो सभी स्वान्स को घेर लेते हैं उन्हें बेस्ट सर्विसेज देने के लिए, क्योंकि उनकी वेडिंग जो है अब बहुत ही नज़दीक है। सो, इस तरह से स्टेंजा सेवन में पोइट ने सब कुछ डिस्क्राइब किया है। देन इसके बाद स्टेंजा एट में पोएम की सेटिंग जो है वो रिवर से लंदन शिफ्ट हो जाती है, जहां अर्ल ऑफ वॉस्टर के दो डॉटर्स की वेडिंग होने वाली थी। एंड इस पर्टिकुलर स्टेंजा में स्पेंसर ने कुछ इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स को भी डिस्क्राइब किया है जो टेम्स रिवर के किनारे था। एंड इन बिल्डिंग्स में एक इंपॉर्टेंट बिल्डिंग था नाइट्स टेम्पलर का रेसिडेंस जो अभी के समय में लॉ स्टूडेंट के लिए एज अ हाउसिंग यूज़ होता है, लॉ स्टूडेंट वहाँ पे रहते हैं। एंड देन स्पेंसर ने लेस्टर हाउस को भी डिस्क्राइब किया है, जहाँ पे ये जो वेडिंग है वो होने वाली है। ये लेस्टर हाउस पहले अर्ल ऑफ लेस्टर का था, बट उनके डेथ के बाद 1588 में उनके डेथ के बाद ये Leicester house earl of Essex का हो गया। And earl of Leicester Spenser के फॉर्मर पैट्रॉन थे, वो फर्स्ट पैट्रॉन थे स्पेंसर के। एंड उनके डेथ के बाद अर्ल ऑफ एसेक्स जो हैं वो स्पेंसर के सेकंड पैट्रॉन बने। सो लेस्टर हाउस को अब एसेक्स हाउस भी कहते हैं, जहाँ पे दोनों सिस्टर्स की वेडिंग जो है वो होने वाली थी। सो इस एसेक्स हाउस को भी स्पेंसर ने डिस्क्राइब किया है स्टेंजा एट में। देन इसके बाद स्टेंजा नाइन में स्पेंसर ने अपने पैट्रॉन अर्ल ऑफ एसेक्स को सेलिब्रेट किया है एंड अपने पैट्रॉन को डिस्क्राइब किया है, उनके बारे में लिखा है। मीन्स अपने पैट्रॉन एसेक्स के ब्रेवरी की तारीफ़ की है स्पेंसर ने नाइन्थ स्टेंजा में। एंड स्पेंसर लिखते हैं कि अर्ल ऑफ एसेक्स इंग्लैंड के लिए ऑनर है एंड पूरी दुनिया उन्हें एडमायर करती है बिकॉज़ उन्होंने अपने रिसेंट मिशन से स्पेन को जो है पूरा टेरराइज्ड कर दिया है। एंड सो इस पर्टिकुलर स्टेंजा में स्पेंसर ने अपने पैट्रॉन एसेक्स का खूब तारीफ़ किया है एंड उनके स्किल्स और वॉर में विक्ट्रीज़ की भी तारीफ़ की है स्पेंसर ने। एंड स्पेंसर इस स्टेंजा में लिखते हैं कि एंड अर्ल ऑफ एसेक्स के रहते इंग्लैंड को कोई ख़तरा नहीं है। एंड ओवरऑल इस स्टेंजा में स्पेंसर ने अपने पैट्रॉन अर्ल ऑफ एसेक्स को सेलिब्रेट किया है एंड उनके ब्रेवरी की तारीफ़ की है। देन इसके बाद स्टेंजा टेन में स्पेंसर लिखते हैं कि अर्ल ऑफ एसेक्स एक इवनिंग स्टार हेस्परस की तरह बाहर निकलते हैं एंड रिवर की ओर आगे बढ़ते हैं एंड उनके साथ कई और लोग भी हैं जो उन्हें फॉलो कर रहे हैं। एंड क्राउड के बीच में दो handsome knights Henry Guilford and William Peter खड़े होते हैं, जो किसी भी क्वीन के लिए एक परफेक्ट मैच है। एंड इन दोनों के साथ ही कैथरीन और एलिजाबेथ की जो वेडिंग है वो होने वाली है एंड ये दो ब्राइड ग्रूम्स हैं। एंड देन स्पेंसर ने Henry Guilford and William Peter को जोव के ट्विंस कैस्टर एंड पोलक्स से कंपेयर किया है। टेंथ स्टेंजा से हमें पता चलता है कि वेडिंग जो सेरेमनी है, वेडिंग सेरेमनी, वो जस्ट अब स्टार्ट ही होने वाला है एंड ब्राइड ग्रूम भी अपने ब्राइड्स की ओर बढ़ते हैं, रिवर की ओर आगे बढ़ते हैं, whom they love dearly, and at the scheduled time they will get married. And and इस स्टेंजा के लास्ट में सेम रिपीटेड कपलेट का यूज़ हुआ है, which is against their bridal day which is not long, sweet Thames run softly till I end my song. And इसी कपलेट के साथ ये पोएम prothalamion ख़त्म हो जाती है। एंड वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रही then please like, share and subscribe. Thank you so much.